हेलो गाइड्स और मैं दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? आशा का तो बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। तो आज का जो टॉपिक है वो सैलोरा कंपनी का सी आर टी टी है, यानी ये जो आप पीसीबी देख सकते हैं सैलोरा कंपनी का बोर्ड। तो गाइड्स इस बोर्ड में तो फर्स्ट टाइम मैं दिखा देता हूँ आपको कि इसका जो एस टी आर पावर है, ठीक है, इसका एस टी आर पावर है और इसका एस टी नंबर आप देख सकते हैं कितना है। तो देखिए बाईस पाँच सौ एम, ठीक है, तो इतना ही नंबर है इसका। और गाइड्स आप आपको प्रॉब्लम बोल देते हैं, इसका प्रॉब्लम क्या है। तो गाइड्स इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है, इसका जो एलईडी है ना, ये बिल्कुल ऑलवेज ब्लिंक कर रहे हैं, ठीक है। इसका जो एलईडी है वो ऑलवेज ब्लिंक कर रहा है, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है और हमारा जो टीवी है वो भी चालू नहीं हो रहा है। तो चलिए आपको दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या है। और आप लोग अगर पूरी जानकारी चाहते हैं, पूरा अगर काम सीखना चाहते हैं तो पूरा वीडियो आपको देखना पड़ेगा। अगर आप स्किप कीजिएगा, अगर आप थोड़ा सा देखेंगे तो आप वीडियो से बाहर जा सकते हैं, ठीक है। तो आपको आ, पूरा काम सीखना है तो आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा ही। तो देखिए यहाँ पे आपको प्रॉब्लम मैं दिखा देता हूँ कि इसका जो एलईडी, तो देखिए स्टैंड बाई ले चुका, आप देखिए क्या होता है, फिर से स्टैंड बाई वापस आ रहा है, ठीक है। और वापस आके क्या हो रहा है, इसमें जो एलईडी है इसका ऑलवेज ब्लिंक कर रहा है, अप डाउन अप डाउन, देखिए बंद चालू बंद चालू हो रहा है ना, तो ऐसे ही हो रहा है इसमें, ओके। तो ये जो प्रॉब्लम है अप डाउन का, यानी ऑन ऑफ होने का, एलईडी एलईडी रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है, यानी हमारा स्टैंड बाई एक बार हो चुका है, उसके बाद क्या हो रहा है, stand by blink, stand by वापस आ रहा है, रिलीज होकर भी ऑफ हो रहा है, ठीक है। तो यही है इसका प्रॉब्लम। देखिए बार बार मैं लाइन दे रहा हूँ और बार बार एक ही फॉल्ट है, इसका जो एलईडी है ऑलवेज ब्लिंक कर रहा है। तो चलिए आपको ले चलते हैं पीसीबी के बैक साइड पे और दिखाते हैं आपको यहाँ पे कुछ जो ज़रूरी हम लोगों का जो वोल्टेज मेजर करने का ज़रूरत है वो मैं आपको दिखाऊंगा कि आप यहाँ पे कौन सी कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट वोल्टेज है इस सैलोरा कंपनी के टीवी के अंदर, तो वो वोल्टेज को आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ एक एक करके आपको कहाँ पे कितना वोल्टेज मिलना चाहिए, तो आप इसको कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं और कैसे पता करें कि इसका कौन सा कंपोनेंट्स के लिए ये जो एलईडी है ये बार बार ब्लिंक हो रहा है, यानी एलईडी रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो चलिए आपको दिखाते हैं फर्स्ट टाइम कौन सा वोल्टेज आपको चेक करना पड़ेगा। तो आप लोग तो जानते ही होंगे कि फर्स्ट टाइम जब आप चेक करेंगे तो फर्स्ट टाइम आपको चेक करना पड़ेगा 110 वोल्ट। आप लोग जानते ही होंगे अगर कुछ भी हो जाए लेकिन 110 वोल्ट आपको रेडी यानी मेजर करना ही पड़ेगा 110 वोल्ट। तो यहाँ पे देखिए 110 वोल्ट हमारा 107 वोल्ट है, यानी हमारा वोल्ट जो है यहाँ पे आना चाहिए वो सही है। और ये जो वोल्ट आप देख सकते हैं ये एस टी तक भी पहुँच रहा है, ठीक है। तो फिर भी मैं दिखाता हूँ यहाँ पे देखिए, और इसका जो एलईडी है वो ऑलवेज ब्लिंक, यानी स्टैंड बाई रिलीज होने का नाम ही नहीं ले रहा है, यानी फीडबैक हो रहा है हमारा प्रोसेसर से, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ड्राइवर वोल्टेज कितना है, यहाँ पे देखिए सिक्स पॉइंट फाइव वोल्ट ओके है। और हमारा जो यहाँ पे साउंड आईसी के लिए 25 से 28 तक वोल्टेज आना चाहिए, ये भी हमारा सही है। तो गाइस यहाँ पे जो तीन मेन पॉइंट वोल्टेज था, यानी दो वोल्टेज मेन था यहाँ पे 110 का, और हमारा यानी जो ड्राइवर है उसका सप्लाई का वोल्टेज, तो ये दोनों वोल्टेज हमारा सही है। अब क्या हो रहा है इसमें, तो आप देखना पड़ेगा आपको। आप इस साइड पे आ जाते हैं और यहाँ पे देखिए, आप ध्यान से देखिए, आपको मैं कुछ ज़रूरी वोल्टेज के बारे में बता रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए एक 5 वोल्ट आपको रेगुलेटर मिलेगा, यहाँ पे आपको 5 वोल्ट देख लेना है। तो देखिए यहाँ पे 4.76 तक वोल्टेज हमारा रेडी है, यानी 5 वोल्ट, लगभग 5 वोल्ट है। तो चलिए कोई बात नहीं, अब आ जाते हैं मेमोरी आईसी पे। और मेमोरी आईसी पे देखिए सप्लाई वोल्टेज कितना है और S C L S D A voltage, तीनों वोल्टेज को आपको मेजर करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कहीं पे भी कोई गड़बड़ है कि नहीं। तो यहाँ पे कोई भी गड़बड़ नहीं है। और फिर मैं देख लेता हूँ 180 वोल्टेज। तो देखिए 180 वोल्ट हमारा रेडी नहीं है, क्योंकि एस टी नहीं हो रहा है, तो ये रेडी कैसे होगा। तो गाइड्स अगर एस टी होगा तभी 180 वोल्टेज हमारा रेडी होगा, अगर नहीं होगा एस टी तो जितना वोल्ट इनपुट होगा एस टी पे उतना ही वोल्टेज वहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही हो रहा है इसका, यहाँ पे कोई एस टी नहीं बन रहे हैं, ओके। तो देखिए आप अच्छा से, अभी देखिए मैं लाइन दिया और देखिए एक सौ इक्यानवे तक वोल्टेज आ चुके हैं, ठीक है। अभी एस टी हमारा हो चुका, लेकिन देखिए वापस क्या हो रहा है, एस टी फिर से बंद हो गया, एक सौ सेवन हो गया, यानी इनपुट जितना वोल्टेज मिल रहा है उतना ही वोल्टेज वहाँ पे 180 के जगह पे। तो देखिए एक बार रिलीज होके स्टैंड बाई फिर से फीडबैक, यानी फिर से ऑफ ऑन ऑफ ऑन हो रहा है एलईडी। आप देखिए ट्यूनर पे आपको कुछ वोल्टेज चेक करना पड़ेगा, जैसे कि 5 वोल्ट, एस वोल्टेज और एस डी वोल्टेज। अब वो तो हो गया। अब आ जाइए memory IC, sorry main processor IC में। मेन आईसी में आप आ जाइए और 2 नंबर पिन में आपको देखना पड़ेगा एक वोल्टेज जो 3 वोल्टेज तक आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन नंबर वोल्ट, टू नंबर पिन में, आईसी का 2 नंबर पिन में 3.3 वोल्ट रेडी है और यहाँ पे भी 4.7 वोल्ट रेडी है। और आपको एक वोल्टेज और चेक करना पड़ेगा, ज़रूरी है वो वोल्टेज जो आईसी का, यानी ये जो 1710 सैलोरा का आईसी है, इस सैलोरा का आईसी का लास्ट में जो होता है ना 1710 नंबर, ठीक है। तो ऐसा अगर आईसी होगा तो इसका जो 14 नंबर यानी 14 नंबर पिन है उसमें आपको 8 वोल्ट मिलना चाहिए, लगभग 8 वोल्ट। तो देखिए यहाँ पे कितना है, 5.8 वोल्ट, यानी हमारा 8 वोल्ट तो इनपुट हो रहा है, लेकिन ये जो आईसी है, आईसी के अंदर कुछ गड़बड़ है, इसलिए वोल्टेज थोड़ा सा कम हो रहा है, ठीक है। तो इसको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे 8 वोल्ट तक होना चाहिए, तो यहाँ पे 5.8 वोल्ट है, यानी लगभग 6 वोल्टेज। तो इतना कम वोल्टेज, एक वो, एक वोल्टेज, दो वोल्टेज कम है, कम होना नहीं चाहिए। तो इसका आप समझ लीजिए कि इसके अंदर, आईसी के अंदर यानी प्रोसेसर के अंदर कुछ गड़बड़ है, इसलिए ये जो वोल्टेज है थोड़ा सा दब रहा है, यानी थोड़ा सा घट रहा है इसमें। ओके, तो आप श्योर हो सकते हैं यहाँ पे जो आईसी है यानी मेन आईसी, ये आईसी ख़राब हो चुके हैं। तो अब मैं इसको खोलूँगा और देखिए, और इसका जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम सिर्फ एक ही है, जो एलईडी है इसका एलईडी ऑलवेज ब्लिंक कर रहा है, यानी एलईडी रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो देखिए अब मैं इसका जो प्रोसेसर यानी मेन आईसी है इसको मैं अब खोलूँगा। और गाइड्स ये जो बेस में बैठा है, ये पहले से ही बेस में बैठा था, किसी ने कभी इसको चेंज किया था आईसी को, देख के लग रहा है ऐसा। तो आप देखिए मैं आईसी को खोल लूँगा यहाँ से, और खोलने के बाद आपको नंबर दिखा रहा हूँ। देखिए आप सत्रह दस लास्ट में है और फर्स्ट में तो नाइन थ्री एट वन से है। तो आप देखिए मैं इसको खोल रहा हूँ और आपको मैं एक अलग यानी सेम वैल्यू का एक अलग प्रोसेसर यानी मेन आईसी लगा के आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या हो रहा है। आप देख सकते हैं ये जो ओल्ड आईसी था इसको मैं खोला और अभी जो आपको दिखा रहा हूँ ये है न्यू आईसी। ओके, तो इसका भी सेम नंबर है, सेम वैल्यू का नंबर है, लास्ट में इसका सत्रह दस है, क्योंकि सलोरा का इतना ही कॉमन जो है आईसी नंबर ए है। तो इसको मैं अभी लगाऊंगा इस पर। तो गाइस न्यू आईसी लगाने से पहले आपको ध्यान रखना पड़ेगा वहाँ पे डैम्पिंग वगैरह कुछ ना हो, तो हो अगर हो सकता है तो आप इसको क्लीन कर लीजिए तो अच्छा होगा। और लगाने टाइम आपको पूरा पिन को आपको ध्यान पे रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर पिन इसका बहुत नाजुक होते हैं आईसी का, अगर आप थोड़ा सा भी प्रेशर देंगे और इधर उधर अगर चल जाएगा पिन तो इसका पिन टूट सकता है। तो बहुत अच्छे से आप देख लीजिए, इसको सेट करने के टाइम पे आपको देखना पड़ेगा दोनों साइड पे। ओके, तो देखिए अभी जो हमारा आईसी है यानी बहुत ही आसानी से बैठ गया है यहाँ पे, इसका जो बेस था इस बेस में, और ये जो है ओल्ड भर ओल्ड आईसी जो इसको मैं ख़राब मानता हूँ, लेकिन ये आईसी ख़राब हुआ कि नहीं अब आप वीडियो में देख के ही पता चल जाएगा आप लोगों को, क्योंकि इसको मैं ख़राब बोला और आप लोगों को अभी पता चलने वाला है कि ये जो आईसी मैं लगाया और वो जो आईसी मैं खोला वो आईसी कौन सही था और कौन ख़राब था। ठीक है, तो देखिए वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिए।
तो देखिए मैं सेट पे लाइन दे दिया और यहाँ पे एलईडी को फॉलो कीजिए गाइड्स, सब आप लोग देखिए एलईडी को फॉलो कीजिए। देखिए एलईडी हमारा स्टैंड बाई रिलीज हो चुका, यानी आईसी हमारा स्टैंड बाई रिलीज ले चुका है। ओके, और अभी हमारा एस टी बन रहा है और एस टी बन रहा है, यानी एस टी चालू हो गया और हमारा आईसी भी काम करना शुरू कर दिया। तो देखिए अब मैं बैक साइड पे लेके चलता हूँ आपको और अब आपको कुछ वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ कि पहले जो वोल्टेज आ रहा था और अभी जो न्यू आईसी लगा के वोल्टेज आ रहा है, कहाँ पे कितना फ़र्क हो रहा है। चलिए मल्टीमीटर को रख लेता हूँ यहाँ पे और अब मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर एस टी बनेगा तो 180 पे वोल्टेज आएगा, 180 हो या फिर 150 हो, जितना हो सके वोल्टेज आएगा। और देखिए 110 सप्लाई वोल्टेज तो हमारा वही है जितना आ रहा था, और अभी थोड़ा सा ड्राइवर वोल्टेज बढ़ चुके हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं ड्राइवर जो वोल्टेज था वो सेवन पॉइंट थोड़ा सा ज़्यादा था, यानी पहले से ज़्यादा था, तो वो भी थोड़ा सा बढ़ गया। और अभी आप देख सकते हैं मेमोरी आईसी पे वोल्टेज कितना है, मेमोरी आईसी पे भी थोड़ा सा बढ़ गया, फाइव वोल्ट आ रहा है, पहले फोर पॉइंट कितना आ रहा था, और अभी देखिए थ्री पॉइंट थ्री पूरा सही है। और चौदह नंबर पिन में देखिए, खास करके आपको यहाँ पे चौदह नंबर पिन में फॉलो करना पड़ेगा। तो देखिए सेवन पॉइंट टू तक वोल्टेज आ चुके हैं, जो पहले हमारा कितना आ रहा था फाइव पॉइंट एट वोल्ट। ओके, और अभी अब अभी आप लोग देखिए कि सेवन पॉइंट टू लगभग एट वोल्ट के आसपास आ चुके हैं। तो हमारा जो आईसी है वो आईसी बिल्कुल ख़राब था। और देखिए 180 वोल्टेज कितना है, डेढ़ सौ तक वोल्टेज आ चुके हैं, यानी हमारा एस टी भी रेडी हो चुके हैं, एस टी अभी चालू है। ठीक है, अभी जो अगर हम मैं इस पीसीबी को लगाऊंगा सेट पे तो ये जो टीवी है बिल्कुल चलेगा, यानी रनिंग होगा, क्योंकि यहाँ पे पूरा जो सप्लाई है इसका सब सप्लाई सही है, सब वोल्टेज अभी सही हो चुके हैं। तो देखिए एलईडी अभी तक रिलीज होके हो चुके हैं, यानी अभी तक स्टैंड बाई रिलीज फीडबैक नहीं आया। तो आप लोग श्योर हो सकते हैं जो ए आई सी है, ए आई सी ख़राब हो चुके हैं। तो गाइड्स ऐसे इंटरेस्टिंग के साथ आप लोग काम सीखिए और काम कीजिए घर बैठे ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।